hello everyone तो आप सबको चाहिए ऐसे लंबे काले घने बाल, Silky Shiny. तो बालों की झड़ने की समस्या अभी आम चल रही है, सबके ही बाल झड़ रहे हैं। तो बिल्कुल सबको चाहिए रहते हैं ऐसे लंबे घने बाल, सबको ही लंबे बाल बहुत अच्छे लगते हैं। तो इसके लिए आज हम prepare करेंगे एक ऑयल, aloevera oil. तो welcome back to our YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए methi dana, kali mirch और coconut oil, castor oil. तो सबसे पहले हम जो छौंक लगाते हैं ना, उस कटोरे में एक बोतल नारियल का तेल डालेंगे और उसमें थोड़ा सा castor oil mix करेंगे और ये वो kali mirch है और फेनुग्रीक सीड यानी methi dana है उसको भी मिक्स कर देंगे। उसके बाद फ्रेश aloevera leaf लेनी है। तो aloevera मेरे घर पे ही लगा था तो मैंने उसको वहाँ से ले आई कट करके। उसके बाद उसको अच्छे से वॉश कर लिया, साइड के कांटे हटा कांटे हटा दिए और छोटे छोटे पीस में ऐसे कट करना है आपको, जिससे ये तेल में अंदर तक डूब जाए अच्छे से। तो aloevera हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, काफ़ी ज़्यादा hair growth करता है, हेयर प्रिवेंट करता है, जो नए बाल आते हैं उनको भी प्रमोट करता है बहुत ज़्यादा। तो इस ऑयल को बनाने के लिए हमें aloevera बिल्कुल फ्रेश चाहिए। तो घर पे लगा है तो आप वहाँ से ले लीजिए या कहीं से भी लेके आए, लेकिन aloevera एकदम फ्रेश होना चाहिए। अब इसको हम ऑयल को prepare करेंगे डबल बॉइलिंग मेथड से। तो सबसे पहले एक कटोरे में पानी रखना है, उसके ऊपर ये जो आपने दूसरा कटोरा है उसको रखना है और इसको 30 से 40 मिनट तक बॉईल करना है, जब तक कि aloevera का कलर चेंज ना हो जाए और साथ ही साथ ऑयल का कलर चेंज ना हो जाए। तो देखिए धीरे धीरे aloevera का भी कलर चेंज हो गया है और ऑयल भी बनके prepare हो गया है। तो इसको फिर लेना है एक आपको कटोरी, उस पर रखना है कपड़ा सूती और उसमें पूरा ऑयल जो बनाया था उसको डालना है, उसको निकालना है छानने के बाद। तो इस aloevera oil के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। ये हमारे इस ऑयल से hair growth तो होगा ही, साथ ही साथ जो हमारे बालों में डैंड्रफ स्प्लिट हो गई है उसको भी दूर करेगा। तो ये देसी है लेकिन काम बहुत ही अच्छा करेगा। तो वैसे ही hair growth को प्रमोट करता है और नारियल coconut oil भी हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करता है। तो ये हमारा aloevera oil oil prepare हो गया है, तो इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये हमारे hair growth के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देगा। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye, follow.